निकी राओ में आपका स्वागत है यहाँ आपको मिलेगी सही जानकारी चलो तो फिर देखते हैं यहाँ आपको एंडरोइड से लेकर आइफोन तक और बाइक से लेकर इलेक्ट्रिक कार की आने वाली खबर मिलती है हॉंडा ने इंडोनेशिया में अपनी जीनियो 110 लाँच कर दिया है इस स्कूटर को हॉंडा ने बहतरीन डिजाइन दिया है साथ ही इसमें आपको जबरदस्ट फीचर्स देखने को मिलते हैं यह हॉंडा गेनियो का 2022 मॉडल है हॉंडा की इस नई स्कूटर जिनियो में आपको 110cc का इंजन मिलता है जो 8.9 PS का पॉवर और 9.3 नानो मीटर्स का टॉफ जेनरेट करता है इसमें आपको 12 इंच का ऐलोई वील्स मिलते हैं इसमें आपको पुराने स्कूटर के मुकाबले चौड़े टायर मिलते हैं वहीं इसका ब्रेकिंग और सस्पेंशन पुराने जैसा ही रखा गया है इस नई स्कूटर में आपको हॉंडा की आइडिलिंग स्टॉप सिस्टम म भारतिय करंसी में इसकी कीमत 93,000 रूपीज है इसे अप्रिलियर और फास्टनों से इंस्पायड होकर बनाया गया है क्योंकि इसका डिजाइन दोनों के काम्बिनेशन जैसा लगता है हॉंडा जीनियो को अभी तक भारत ने लॉंच करने के कोई भी खबर सामने नहीं आई है बहुत से लोगों का मानना है कि यहाँ नई स्कूटर देश की सबसे पॉपुलर स्कूटर हॉंडा आक्टिवा को रिप्लेस कर सकती है वहीं अगर अभी आप हॉंडा को छोड़ कर कोई दूसरी 110cc की स्कूटर लेना चाहते है तो आपके लिए टीवी एस जूपिटर अच्छा ओप्शन है इसमें आपको कई अन्य और एडवांस फीचर मिलते है हॉंडा जीनियो 110 के बारे में आपका क्या उपिनियन है कॉमेंट करे है यहाँ आपको मिलेगी सही जानकारी यहाँ आपको एंड्रोइड से लेकर आइफोन तक, स्मार्ट वाच से लेकर डीसलार कैमरा तक विन्डूज से लेकर मैकबोक तक और कार से लेकर इलेक्ट्रिक कार तक की खबर मिलती है ऐसी ही जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको मिल जाए हर वीडियो की नोटिफिकेशन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके मोबाइल पर मिल जाए हर वीडियो का नोटिफिकेशन